Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों चलिए आज जानते हैं तैराकी प्रतियोगिता के प्रकार और नियम के बारे में। दोस्तों इसके पहले के वीडियो मैंने तैराकी के मेजरमेंट्स और इतिहास के बारे में फुल डिटेल में बता चुकी हूँ। उस वीडियो को आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के जरूर देख लीजिए। तो चलिए जानते हैं तैराकी प्रतियोगिता के प्रकार और नियम के बारे में। दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चल, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही वीडियो आगे पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए जानते हैं तैराकी प्रतियोगिता के प्रकार। दोस्तों तैराकी प्रतियोगिता चार प्रकार की होती है, जिसमें से पहला है फ्री स्टाइल, दूसरा है बटरफ्लाई स्ट्रोक, तीसरा है बैक स्ट्रोक और चौथा है ब्रेस्ट स्ट्रोक, ठीक है। जिसमें से फ्री स्टाइल जो है लड़कों के लिए 100, 200, 400, 800, 1500 मीटर की होती है, ठीक है, और लड़कियों के लिए 100, 200, 400, ठीक। और बैक स्ट्रोक जो है वो लड़कों के लिए 100, 200 मीटर की होती है और लड़कियों के लिए ओनली 100। ब्रेस्ट स्ट्रोक भी लड़कियों के लिए 100, 200 और लड़, लड़, लड़कों के लिए 100, 200 और लड़कियों के लिए 100, ठीक है ना। बैक स्ट्रोक और ब्रेस्ट स्ट्रोक सेम सेम होता है लड़कों लड़कियों के लिए, ठीक है। और बटरफ्लाई स्ट्रोक लड़के लड़कियों दोनों के लिए 100 100 मीटर का होता है, ठीक है, समझ में आ गया ना, ठीक है। और रिले व्यक्तिगत होता है एक, जो चार गुणे सौ मीटर फ्री स्टाइल और चार गुणे सौ मेडल है। बैक ब्रेस्ट बटरफ्लाई की स्टाइल होती है वो अलग से होता है, इसमें नहीं गिना जाता है। और लड़कियों के लिए चार गुणे सौ मीटर की फ्री स्टाइल होता है। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा कि ये पांचवा प्रकार है। तैराकी प्रतियोगिता ओनली चार प्रकार की होती है, फ्री स्टाइल, बटरफ्लाई और बैक स्ट्रोक और ब्रेस्ट स्ट्रोक, ठीक है। जब भी ये क्वेश्चन पूछेगा कि तैराकी प्रतियोगिता कितने प्रकार की होती है तो चार प्रकार की, ठीक है। जब ये पूछेगा कि लड़कों में कितने मीटर का होता है, लड़कियों में कितने मीटर का होता है, तो आप यहाँ पे बताएंगे कि फ्री स्टाइल इतना इतना होता है, ठीक है। तो अब जानते हैं इन चारों के बारे में, यानी कैसे इसको अप्लाई किया जाता है और इसके नियम जानते हैं। तो फ्री स्टाइल, पहला है फ्री स्टाइल। दोस्तों फ्री स्टाइल तैराकी का अर्थ इस प्रकार या ढंग से तैराकी करना होता है जो कि बटरफ्लाई स्ट्रोक, ब्रेस्ट स्ट्रोक या बैक स्ट्रोक से अलग होता है, ठीक है। फ्री स्टाइल में तैराकी के मुड़ने और दौड़ की समाप्ति के समय तरण ताल की दीवार को हाथ से छूना जरूरी नहीं होता है, वह अपने शरीर के किसी भी अंग से छू सकता है, ठीक है, इसीलिए इसको फ्री स्टाइल कहा गया है। दूसरा है बटरफ्लाई स्ट्रोक। इस प्रतियोगिता में दोनों बाजू जो है पानी की सतह के ऊपर इकट्ठे होकर के आगे से पीछे ले जानी पड़ती है, यानी दोनों बाजू पानी की सतह के ऊपर क्या करते हैं, इकट्ठे कर लेते हैं, उसके बाद पानी पे आगे से पीछे ले जाना पड़ता है, ठीक है। और मुकाबला के शुरू होने पर और समाप्त होने पर छाती जो है ऊपर हो, होनी चाहिए और दोनों कंधे पानी की सतह पर संतुलित होना चाहिए और पाँव की क्रियाएं इकट्ठी हो, ठीक है, ये है बटरफ्लाई, ठीक है। तीसरा है बैक स्ट्रोक। बैक स्ट्रोक प्रतियोगिता में भाग लेने वाले और शुरू होने वाले स्थान पर उस ओर मुंह करके हाथ कुंड पर रखे तथा पैर पानी में होना इसमें जरूरी होता है और गड्ढे में खड़े नहीं हो सकते। और प्रारंभ का संकेत मिलने पर तैरते समय बैक से तैरेंगे, यानी पीठ से तैरेंगे। बैक स्ट्रोक का मतलब ये होता है, बैक मतलब पीछे, यानी पीछे मतलब पीठ से, ठीक है। तो बैक स्ट्रोक में पीठ के बल तैरा जाता है, ठीक है। प्रारंभ संकेत मिलने पर तैरते समय बैक से यानी पीठ से तैरेंगे, ठीक है। चौथा है ब्रेस्ट स्ट्रोक। इस प्रतियोगिता में शरीर तथा छाती संतुलित और दोनों कंधे पानी की सतह के बराबर होंगे, ठीक है। शरीर तथा छाती संतुलित होंगे और दोनों कंधे पानी की सतह के बराबर होंगे। हाथों और पैरों की क्रियाएं इकट्ठे होंगी जो कि एक लाइन में होंगी। छाती से दोनों हाथ इकट्ठे आगे की ओर पानी के अंदर या ऊपर और पीछे जाना चाहिए, ठीक है। टांगों की क्रिया में पांव पीछे से आगे की तरफ मुड़े, इसमें मछली की तरह क्रिया नहीं की जा सकती है, ठीक है। और मुड़ते समय या समाप्ति पर छूना दोनों हाथों से पानी के अंदर या ऊपर जरूरी है। सिर का हिस्सा पानी की सतह से ऊपर रहना जरूरी है, ठीक है। अब चलिए जान लेते हैं तैराकी के कुछ नियम, ठीक है। जैसे कि तैरते समय प्रतियोगी को बाधा डालने वाला व्यक्ति जो है अयोग्य घोषित किया जाएगा, ठीक है। यदि किसी त्रुटि के कारण प्रतियोगी की सफलता की संभावना जो है संकट में पड़ने की दिशा में जजों को यह अधिकार होगा कि उसे अगले दौर में भाग लेने की आज्ञा दे, ठीक है। यदि किसी त्रुटि के कारण उसकी सफलता की संभावना संकट में पड़ने की दिशा लगता हो तो जज को यह अधिकार दिया जाता है कि उसे अगले दौर में भाग लेने की आज्ञा मिले, ठीक है।
लौटते समय तरणताल अथवा मार्ग के अंत को एक या दोनों हाथों से स्पष्ट करेंगे। गृह के तल से डग मारने की अनुमति नहीं है। नेक्स्ट है, दौड़ के समय यदि प्रतियोगी पल पर खड़ा हो जाए तो उसे अयोग्य नहीं घोषित किया जाएगा, परंतु वह चलेगा नहीं। जल मार्ग की सारी दूरी पार करने वाला प्रतियोगी ही विजेता घोषित किया जाएगा। ठीक है, जो जल मार्ग की सारी दूरियों को पार करेगा वही विजेता होगा। रिले दौड़ में जिस प्रतियोगी टीम के पांव निर्वर्तित सा, साथी की दीवार से स्पर्श से पूर्व भूमि से हट जाएंगे वह अयोग्य घोषित किया जाएगा, जब तक कि अपराधी प्रतियोगी मूल प्रारंभ बिंदु पर न लौट जाए। ठीक है, प्रारंभ प्लेटफार्म तक लौटना आवश्यक नहीं है। प्रतियोगिता के समय किसी प्रतियोगी को कोई ऐसी वस्तु का प्रयोग नहीं करना है अथवा पहनने की आज्ञा नहीं होती है किसी ऐसे चीज़ को जो उसकी तैरने की गति और सहिष्णुता को बढ़ाने में सहायता प्रदान करे, ऐसा कोई भी उपकरण प्रयोग नहीं करना है तैरते समय। ठीक है, तो दोस्तों ये था तैराकी प्रतियोगिता के प्रकार और कुछ नियम के बारे में। और इसके पहले की वीडियो में उसके तैराकी के मेजरमेंट्स हिस्ट्री के बारे में बात हुई है। तो दोनों वीडियो मिलाकर के तैराकी का फुल इंफॉर्मेशन आपको प्राप्त हुआ। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। आपके एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। यदि आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही वीडियो आगे पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, क्योंकि जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।